चाणक्य जी ने chanakya niti में कुछ ऐसी बातें बताई हैं जो कि अगर आपकी मौत भी आ जाए ना तब भी आपको जबान खोलनी नहीं चाहिए। ये चीज़ें कभी किसी को नहीं बतानी चाहिए, चाहे कोई व्यक्ति कितना भी खास क्यों ना हो, कितना ही आपसे आग्रह क्यों ना कर ले, ये चीज़ें मत बताना। सबसे पहली चीज़ है अपनी कार्यों की योजना। चाणक्य ने कहा है कि किसी भी व्यक्ति को अपने आगामी योजना और रणनीतियों को दूसरे व्यक्ति के साथ साझा नहीं करना चाहिए। कभी-कभी अपने भविष्य के लक्ष्यों को लेकर किसी से बात करते समय हमारी योजनाएं गलत हाथों में चली जाती हैं, जो हमारे लिए नुकसानदायक हो सकती हैं। इसलिए अपनी रणनीतियों को साझा करना जो कि व्यक्तिगत या पेशेवर हो, उससे ही करना चाहिए। किसी भी इंसान से, लोगों से ऐसे नहीं बांटना चाहिए। दूसरी चीज़, अपने दुश्मनों के साथ का जो संबंध होता है। चाणक्य जी ने समझाया है कि अपने दुश्मनों या प्रतिस्पर्धियां जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, उनके साथ अपनी व्यक्तिगत या गोपनीय मामलों में आपको बातें साझा नहीं करनी चाहिए। कभी-कभी हमारे जो शत्रु होते हैं वो हमारी कमियों को बढ़ावा देने की कोशिश करते हैं और अगर हम उन्हें अपनी गोपनीय जानकारी या राज से संबंधित बातें नहीं बताते तो वे हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा हानिकारक हो सकते हैं। इसलिए अपने शत्रुओं के साथ सतर्क रहना चाहिए और कभी भी अपनी बातें नहीं बतानी चाहिए। तीसरी चीज़ होती है अपने शक्तियों को और अपनी कमजोरियों को, यानी कि अपने स्ट्रेंथ को भी और अपनी वीकनेस को भी। चाणक्य इस पर कहते हैं कि हमें कभी भी अपने स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस को बिना सोचे समझे दूसरों को नहीं बताना चाहिए। अपने स्ट्रेंथ्स को हमें लिवरेज करना चाहिए, लेकिन उन्हें पब्लिकली प्लॉट करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब हाँकने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास कोई ताकत है तो उसमें और ज़्यादा मेहनत करो और उसको अपने लाइफ में यूज़ करो। आपको अपने वीकनेस को एक्सपोज नहीं करना चाहिए, उन पर फोकस करना चाहिए, उनको सही करना चाहिए, क्योंकि अगर गलती से भी आपके शत्रु के हाथ में लग गया तो वो उसका फ़ायदा उठा लेगा और आपको कभी आगे बढ़ने नहीं देगा। चौथी चीज़ है अपनी पर्सनल और अपनी आर्थिक स्थिति या अपनी आर्थिक नीति, जो आपकी फाइनेंशियल प्लानिंग है वो कभी किसी के साथ शेयर नहीं करनी चाहिए। चाणक्य ने हमेशा समझाया है कि अपनी पर्सनल और अपनी पारिवारिक मामलों को लेकर हमें डिस्क्रीट रहना चाहिए, हमें कभी भी नहीं बताना चाहिए। कुछ चीज़ें हैं जो हमारे पर्सनल और पारिवारिक मामलों को प्रभावित करती हैं, जिन्हें हम सिर्फ अपने नज़दीकी या परिवार, जो हमारे सलाहकार होते हैं, जो एडवाइज़र्स होते हैं, उनको ही बताना चाहिए। अगर आपको फाइनेंशियल प्लानिंग करनी है तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से करो, अपने रिलेटिव से या अपने रिश्तेदारों से करने की क्या ज़रूरत है। ये चीज़ें हमारे संबंधों को और हमारे छवि को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती हैं, इसलिए इसे निजी रखना ही ज़रूरी होता है। पांचवी चीज़ जो चाणक्य जी ने मना की है, लेकिन उसको जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दो। पांचवी चीज़ है अपने राजनीतिक कार्यों का प्रकाशन। मुझे अभी भी पता है आपने लाइक नहीं किया, चालाक बन रहे हो ना, कर दो कर दो। चाणक्य जी कहते हैं कि हमें कभी भी अपने राजनीतिक कदमों को या अपने रणनीतियों को सार्वजनिक में घोषणा नहीं करनी चाहिए, सार्वजनिक रूप से नहीं बताना चाहिए। अपनी राजनीतिक या सार्वजनिक मामलों को लेकर हमें हमेशा सतर्क रहना चाहिए और रणनीतिक दृष्टिकोण को बनाकर रखना चाहिए और उन्हें सबके सामने रिवील करने से पहले एक ठोस विश्लेषण कर लेना चाहिए, प्लानिंग कर लेनी चाहिए। इससे हमारी जो राजनीतिक और सार्वजनिक जो छवि होती है वो मेंटेन रहती है। ये वो पांच बातें थीं जो कि हमें भूल कर भी कभी किसी को नहीं बताना चाहिए, नहीं तो हम इतने बड़े गड्ढे में घुस जाते हैं कि वहाँ से निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। वीडियो को लाइक करना और वीडियो को शेयर कर देना ताकि लोग चाणक्य जी के बारे में समझ पाएँ। धन्यवाद।